Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपको इस तरह के शॉर्ट बूट, ये देखिए, इस तरह के शॉर्ट बूट बनाना बताऊंगी। इनको हम किस तरीके से बनाएंगे। ये देखिए, ये बनने के बाद कुछ इस तरीके के दिखते हैं। इनको हम यहाँ से बनाना स्टार्ट करेंगे और यहाँ पर बना के कंप्लीट करेंगे। इनको बनाने के लिए हम 44 फंदे डालेंगे। जिनके पाँव का साइज़ पाँच छः नंबर है उनके लिए ये परफेक्ट साइज़ है। अगर आपके पाँव का साइज़ ज़्यादा है तो आप 50 फंदे डाल सकते हैं। आपके पाँव का साइज़ पाँच छः नंबर से कम है तो आप फंदों को अपने पाँव के अकॉर्डिंग कम कर सकते हैं। जिनके पाँव का साइज़ पाँच छः नंबर है उनके लिए हम 44 फंदे डालेंगे। इसमें मैंने 44 फंदे डाले हुए हैं। आज मैं आपको इनको बनाना बताऊंगी कि किस तरीके से हम इनको बनाएंगे। ये देखिए, ये बनने के बाद कुछ इस तरीके से दिखते हैं। ये देखिए, पहनने के बाद ये कुछ इस तरीके के दिखते हैं। ये देखिए, शॉर्ट बूट मैंने बनाए हैं। इनको बनाने के लिए मैंने टेन नंबर की नीडल यूज़ की हुई है। ये देखिए, टेन नंबर की नीडल का यूज़ मैंने इनको बनाने के लिए किया हुआ। ये मैंने इनको बनाने के लिए ये धागा यूज़ किया हुआ है। ये देखिए, इन शॉर्ट बूट को बनाने के लिए मैंने दो कलर का धागा यूज़ किया हुआ है। सबसे पहले हम 44 फंदे डालेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम धागे को डबल करते हुए फंदे डालेंगे। आप जिस तरीके से फंदे डालते हैं उस तरीके से आप फंदे डाल सकते हैं। मैं इस तरीके से फंदे डालूंगी। ये देखिए, धागे को डबल करते हुए हमने इस तरीके से धागे को सिलाई के ऊपर रखना है। डबल धागे को अंगूठे पर और सिंगल धागे को इस तरीके से रखते हुए हमने इस तरीके से 44 फंदे डालने हैं। ये देखिए, इस तरीके से मैं फंदों को डालूंगी। आप अपने अकॉर्डिंग जिस तरीके से आप फंदे डालते हैं उस तरीके से आप फंदों को डाल सकते हैं। ये मैंने 44 फंदे डाल के कंप्लीट कर लिए। अब हम इन फंदों को, ये देखिए, सबसे पहले हम ये बॉर्डर बुनेंगे। ये मैंने, ये देखिए, एक दो तीन, तीन लाइनें बुन के कंप्लीट की है। दो सिलाइयों की हमारी एक लाइन बनती है। अब हम छः सिलाइयाँ सीधी सीधी बुन के कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले हम बॉर्डर बुनेंगे। आप बॉर्डर कम या ज़्यादा बुन सकते हैं। मैंने छः सिलाइयाँ इस तरीके से सीधी सीधी बुन के कंप्लीट की है। सीधी और उल्टी दोनों साइड हमने सीधा सीधा बुन के छः सिलाइयाँ बुन के कंप्लीट करनी है।
ये पूरी रो हमने सीधी सीधी बुन के यहाँ तक कंप्लीट करनी है। रॉन्ग साइड भी हमने सीधा सीधा बुन के यहाँ तक कंप्लीट करना है। टोटल हमने इसी तरीके से छः सिलाइयाँ सीधी सीधी बुन के कंप्लीट करनी है। छः सिलाइयाँ सीधी बुनने के बाद फिर मैं आपको आगे बताती हूँ कि हमने क्या करना है। ये देखिए, ये हमारा बॉर्डर हमने बुन के कंप्लीट कर लिया है। छः सिलाइयाँ हमने सीधी सीधी बुन के कंप्लीट कर लिया। अब हमने दूसरा धागा यहाँ से जोड़ लिया है। अब हम ये देखिए, यहाँ से ये डिज़ाइन डालेंगे। इसको डालने के लिए सबसे पहले हम यहाँ देखिए स्टार्टिंग से ही ग्रीन धागे से अब बुनेंगे। इस बेस कलर के धागे से अब हमने नहीं बुनना है। देखिए इस तरीके से हमने दो फंदे ग्रीन कलर के धागे से सीधे बुन लेने हैं। एक फंदा हमने बिना बुने उतारना है। इसी तरीके से हमने ये देखिए दो फंदे सीधे, एक फंदा बिना बुने उतार देना है। इस तरीके से हमने ट्वेंटी वन फंदे बुनने हैं। नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सतारह, अठारह, उन्नीस, बीस और ये हमारा इक्कीस। इक्कीस फंदे हमने ये देखिए यहाँ तक कंप्लीट कर लिया। दो फंदे सीधे बुन लिए, एक फंदा बिना बुने उतार दिया, दो फंदे सीधे, एक फंदा बिना बुने उतार दिया। इसी तरीके से हमने ट्वेंटी वन फंदे बुन लिए। अब हमने यहाँ से भी ट्वेंटी वन फंदे यहाँ तक हमारे ट्वेंटी वन फंदे हो जाएंगे। दो फंदे हमने बीच में ये देखिए ये फंदे सीधे बुनने हैं। यहाँ पर अब हमने इन दो फंदों के यहाँ और यहाँ पर दोनों तरफ यहाँ पर हर सीधी सिलाई में हमने फंदे बढ़ाने हैं। ये देखिए इस तरीके से हमने धागे को डालते हुए फंदा बढ़ा देना है। ये देखिए एक फंदा बढ़ा लिया, दो फंदे हमने सीधे बुन लेने हैं। फिर से हमने एक फंदा यहाँ पर इस तरीके से बढ़ा देना है। अब हमने एक फंदा बिना बुने उतार देना है, दो फंदे सीधे, ट्वेंटी वन फंदे हमने इसी तरीके से अब बुनने हैं। चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सतारह, अठारह, उन्नीस, बीस और इक्कीस। ये देखिए दो फंदे यहाँ पर सीधे, दो फंदे हमारे यहाँ पर सीधे, ये देखिए इस तरीके से आएँगे। रॉन्ग साइड की पूरी रो हमने, ये देखिए दो फंदे हमने इसी तरीके से सीधे बुन लेने हैं। धागा आगे, एक फंदा जो स्किप किया है वो बिना बुने उतार देना है। धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा आगे। ये देखिए इसी तरीके से हमने पूरी रो बुन के कंप्लीट करनी है। ट्वेंटी वन फंदे हमारे, ये देखिए इसी तरीके से हम इनको दो फंदे सीधे, एक फंदा बिना बुने उतार देना है। यहाँ पर अब हमने ये देखिए जो हमने फंदा बढ़ाया है इसको हमने बीच में ये देखिए सीधा बुन लेना है। जो ये दो फंदे हैं बीच के, इनको हम हमने हर रॉन्ग साइड में ये देखिए उल्टा बुनना है। ये देखिए धागा पीछे जो बढ़ाया हुआ फंदा है उसको हमने सीधा बुन लेना है। बाकी सभी फंदे हमने इसी तरीके से जैसे हम बुन रहे हैं उसी तरीके से बुनना है। ये देखिए ये हमारी रॉन्ग साइड की पूरी रो हमने बुन के कंप्लीट की है। जो हमारे ये बीच के बड़े हुए फंदे हैं ये हमने इसी तरीके से ये देखिए बीच में हमने इसी तरीके से बुनना है। बीच में हमने फंदों को अब बिना बुने नहीं उतारना है। ये देखिए बड़े हुए फंदे हमने इसी तरीके से सीधे सीधे बुनने हैं। जो हमारे ये बीच के दो फंदे हैं ये हमने सीधी साइड से सीधे और रॉन्ग साइड से हमने उल्टे बुनने हैं, तब हमारा ये कुछ इस तरीके से आएगा। अब हमने नेक्स्ट जो हमारी थर्ड रो है उसमें हमने ये देखिए दूसरे धागे से जो हमारा बेस कलर का धागा है उससे हमने सभी फंदे सीधे सीधे बुनने हैं। अब हमने ये जो स्किप किया हुआ फंदा है इसको भी हमने सीधा बुन लेना है। ये देखिए इसी तरीके से हमने ये पूरी रो सीधी सीधी बुननी है।
ये देखिए, ये जो दो फंदे हैं बीच के, अब हमने यहाँ पर फिर से एक फंदा बढ़ाना है इस तरीके से। ये देखिए, अब ये दो फंदे सीधे, यहाँ पर फिर से एक फंदा, ये देखिए इस तरीके से बढ़ाना है। हर सीधी सिलाई में हमने फंदे बढ़ाने हैं, बाकी सभी फंदे हमने सीधे सीधे बुन के कंप्लीट करना है इस रो को। रॉन्ग साइड की पूरी रो हमने फर्स्ट फंदा हमने रॉन्ग साइड बिना बुने उतारते हुए बाकी सभी फंदे ये देखिए इस तरीके से सीधे सीधे बुन के इस रो को, बाकी सभी फंदे सीधे सीधे बुन के इस रो को कंप्लीट करना है। बीच के जो दो फंदे हैं वो हमने उल्टे बुनने हैं, बाकी सभी फंदे हमने सीधे सीधे बुनते हुए इस रो को कंप्लीट करना है। हर सीधी सिलाई में हमारे दो दो फंदे बढ़ते जाएंगे। ये देखिए, ये हमारा बड़ा हुआ फंदा है, इसको हमने सीधा बुन लेना है। जो बीच के दो फंदे हैं इनको हमने उल्टी साइड से उल्टा बुनना है, दो फंदे। बाकी सभी फंदे हमने, ये देखिए ये बड़ा हुआ फंदा है, इसको हमने सीधा बुन लेना है। ये पूरी रो अब हमने सीधी सीधी बुन के कंप्लीट करनी है।
ये देखिए सीधी साइड की रो अब हमने ये ये जो हमारा ग्रीन कलर का धागा है सीधी साइड से अब हमने इससे बुनना है। देखिए एक बार मैं आपको फिर से इस रो को बुन के बताती हूँ। दो फंदे सीधे, तीसरा फंदा स्किप, बिना बुने उतार देना है। देखिए इसी तरीके से हमने इस रो को बुनना है। जैसे हमने फर्स्ट सिलाई में बुना था डिज़ाइन की, वो सिलाई हमने यहाँ पर रिपीट करनी है। ये देखिए स्किप किया हुआ फंदा स्किप, बुने हुए फंदे हमने इस तरीके से बुनने हैं। ये देखिए अब हमने यहाँ तक हमने स्किप किए हुए हैं फंदे, बाकी हमने दो फंदे बुने हैं, एक फंदा स्किप। जो अब हमारे बीच में फंदे बढ़ रहे हैं, अब हमने यहाँ से इन फंदों को सीधा सीधा बुनने हैं। ये देखिए यहाँ पर हमने फंदे स्किप नहीं करने हैं। यहाँ पर अब हम फिर से एक फंदा बढ़ाएंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने फंदा बढ़ाना है। दो फंदे बीच के सीधे, एक फंदा फिर से यहाँ पर इस तरीके से बढ़ा देंगे। ये देखिए, ये देखिए बीच के जो बड़े हुए फंदे हैं वो हमने इसी तरीके से सीधे सीधे बुनने हैं। अब हमारा ये देखिए स्किप किया हुआ फंदा आ गया है, इसको हमने स्किप, दो फंदे सीधे, एक फंदा स्किप, दो फंदे सीधे। बाकी हमारा ये पैटर्न इसी तरीके से चलता रहेगा। ऊपर तक हमने इसी तरीके से फंदों को बढ़ाते हुए इसको बुनना है। और रॉन्ग साइड की रो भी हमने ये देखिए फर्स्ट फंदा एस स्टिच, धागा पीछे, ये देखिए धागा आगे, स्किप किया हुआ फंदा बिना बुने उतार देना। ये देखिए इसी तरीके से हमने धागे को आगे पीछे करते हुए इस रो को कंप्लीट करना है। रॉन्ग साइड की रो जैसा हमने सेकंड रो डिज़ाइन की बुनी थी वही रो हमने वही हमने यहाँ पर रिपीट करना है। बीच के दो फंदे हमने उल्टी साइड से उल्टे बुनने हैं, बाकी सभी फंदे हमने इसी तरीके से बुनते हुए इस रो को कंप्लीट करना है।
देखिए बीच के सभी फंदे, ये देखिए ये बड़ा हुआ फंदा है, इसको हम इसी तरीके से सीधा बुन लेंगे। दो बीच के ये सीधे फंदे, इनको हम उल्टी तरफ से उल्टा बुनेंगे धागा पीछे। ये बड़ा हुआ फंदा है, इसको बड़े हुए फंदे को सीधा बुनना है। बाकी ये देखिए सभी फंदे हमारे सीधे आएंगे, धागा आगे ये बिना बुने उतारना है। ये देखिए इस रो को हमने इसी तरीके से बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए ये हमने ये रॉन्ग साइड की रो पूरी बुन के कंप्लीट कर ली है। अब हमने ये जो बेस कलर के धागे से इससे बुनना है। ये टोटल हमने ग्रीन देखिए देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ डिज़ाइन ग्रीन के डाले हुए हैं। यहाँ तक हम इसी तरीके से इसको बुनेंगे। बीच में जो फंदे बढ़ेंगे उसको हमने इसी तरीके से सीधा सीधा बुनना है, रॉन्ग साइड से और उल्टी साइड से। जो दो बीच के फंदे हैं इनको उल्टी साइड से हमने उल्टा बुनना है। और हर सिलाई में, हर सीधी सिलाई में हमारे ये दो फंदे, एक फंदा यहाँ और एक फंदा इस साइड बढ़ता जाएगा। यहाँ तक कंप्लीट करने के बाद फिर मैं आपको आगे बताऊंगी। इसी तरीके से अब हमने ये देखिए बेस कलर के धागे से यहाँ से इसको पूरी रो सीधी सीधी बुननी है। यहाँ पर एक फंदा बढ़ेगा, एक फंदा यहाँ पर, जो बीच के ये बड़े फंदे हैं इसको हमने सीधा सीधा बुनना है। बाकी हमने इसी तरीके से इसको बुनते हुए कंप्लीट करना है। यहाँ तक बुनने के बाद फिर मैं आपको आगे बताती हूँ कि हमने क्या करना है। अब हमारी ये सिलाइयाँ रिपीट होती जाएगी। थर्ड सिलाई में डिज़ाइन डाला है वो हम यहाँ पर रिपीट करेंगे। फिर हमारा ग्रीन धागे से हम डिज़ाइन डालेंगे। इसी तरीके से हम इसको पूरा कंप्लीट करेंगे। यहाँ तक कंप्लीट करने के बाद फिर मैं आपको आगे बताती हूँ कि हमने क्या करना है। ये देखिए ये हमने ये डिज़ाइन बुन के कंप्लीट कर लिया है। टोटल हमने ये ग्रीन एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ डिज़ाइन हमारे बुन के कंप्लीट कर लिए है ग्रीन के। अब हमने यहाँ से इतना बुनने के बाद अब हमने ये सीधी सीधी ये लाइनें बुननी है। टोटल हमने ये जो लाइनें बुनी है, ये हमने आठ लाइनें बुन के कंप्लीट की हुई है। यहाँ से हम ये देखिए, ये ग्रीन धागा अब हमने कट कर लिया है। अब हमने जो हमारा बेस कलर का धागा है उसी से ही अब हमने बुनना है। इसी तरीके से हमने सीधा सीधा सीधी साइड और उल्टी साइड दोनों तरफ हमने सीधा सीधा बुन के कंप्लीट करना है। टोटल हमने ये आठ लाइनें बुन के कंप्लीट करनी है। देखिए सीधी साइड से हमने पूरी रो ये सीधी सीधी बुन के ये कंप्लीट करनी है। पूरी रो सीधी साइड की कंप्लीट कर ली है। अब रॉन्ग साइड से हमने फर्स्ट फंदा एज स्टिच निकालते हुए धागा पीछे रॉन्ग साइड से भी हमने पूरी रो अब सीधी बुन के कंप्लीट करनी है। ये देखिए ये हमारा कुछ इस तरीके से ये लाइनें आएगी। देखिए दो सिलाइयाँ बुनने के बाद ये हमारा कुछ इस तरीके से लाइन दिखती है। टोटल हमने ये लाइनें आठ लाइनें बुन के कंप्लीट करनी है। ये देखिए ये कुछ इस तरीके से आएगा। ये हमने एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ आठ लाइनें बुन के कंप्लीट करनी है। फिर मैं आपको आठ लाइनें बुनने के बाद फिर मैं आपको आगे बताती हूँ कि हमने क्या करना है। ये हमारी आठ लाइनें हमने बुन के कंप्लीट कर ली है। ये हमने यहाँ पर थर्टी नाइन फंदे यहाँ पर और थर्टी नाइन फंदे यहाँ पर इनको हाफ हाफ कर लिया है। इनको इस तरीके से अब हमने उल्टी साइड से इनको दो फंदों का एक करते हुए इन सभी फंदों को बंद करना है। ये देखिए यहाँ से इस तरीके से हमने इनको बंद करना है। इतना कंप्लीट करने के बाद अब हमने इनको हाफ हाफ आधा फंदे इस साइड आधा फंदे इस साइड करके इसको इस तरीके से उल्टी साइड से इस तरीके से दो फंदों का एक करना है। देखिए फिर से इस फंदे को इसमें डालते हुए इस साइड से अब हमने दो फंदे एक फंदा यहाँ से इसी तरीके से अब हमने सभी फंदे बंद करने हैं।
ये धागा यहाँ से कट करने के बाद इसमें इस तरीके से डाल देंगे। ये देखिए, ये हमारा शॉर्ट बूट बनके तैयार हो चुका है। अब हम इसको यहाँ से मिलाते हुए इसको यहाँ से यहाँ तक सिल देंगे। यहाँ से यहाँ तक हम इसको सुई की हेल्प से इसको यहाँ से यहाँ तक सिल देंगे। ये देखिए, ये सिलने के बाद कुछ इस तरीके का दिखेगा। ये हमारा शॉर्ट बूट बनके तैयार हो चुका है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मेरे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। Thank you for watching.